आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे पचास से जादा स्किल डवलप्मेंट या फिर आप इनको केरियर एडवांस्मेंट कोर्सेज बोल सकते हैं जो कि आप BBA के साथ कर सकते हैं लेकि आप BBA किसी भी एर में हो हो सकता है अभी जस्ट अभी एडमीशन लिया है फस्ट इयर में हो, हो सकता है आप सेकेंड इयर में हो या फिर BBA कंप्लीट होने ही वाला हो आपका तो देखें ये वीडियो हर एक BBA स्टुडेंट के लिए है जो की प्राय कर रहा है ऐसे कोई शॉर्ट टर्म कोर्सेज करने की सोच रहा है या फिर कही न कहीं back of the mind ये realize हो चुका है कि सिर्फ और सिर्फ BBA के basis पर future में high salary jobs को पाना थोड़ा सा मुश्किल है तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है 50 से जाद है जिसे मैंने heading में ही, thumbnail में भी आपको बता है और यहां पर भी मैंने लिखा है तो सारी categories of courses हम discuss करने वाले है जाहे वो creative courses हो, technical courses हो, non-technical courses हो if in case government jobs की preparation करनी है, कैसे करनी है internship करनी है, कैसे करनी है तो एक power packed हमारा session होने वाला है छोटी से request है, 10 से 15 मिनट आपको इस वीडियो को देने है और मैं बादा करता हूँ कि आपकी life के अगर आप BBA student है, सबसे important ये 15 मिनट होने हुआ ठीक है बच्चा, चलिए सबसे पहले बात करेंगे professional certification courses BBA कर रहे है, कितने भी अच्छा पढ़ाई में हो कितने भी V का पढ़ाई में हो ये certification आप कर सकते हैं तो यहाँ पर minimum as such कोई eligibility criteria नहीं है कि आपको extraordinary होना पड़ेगा, math में बहुत अच्छा होना पड़ेगा accountancy में बहुत अच्छा होना पड़ेगा ऐसे जहां पर कोई eligibility criteria नहीं है तो ये इंडिया के मेरी नजर में सबसे ज़ादा prestigious recognized certification courses है जो कि आप graduation या फिर BBA student है आप, तो BBA के साथ ये courses को आप कर सकते हैं CA के लिए आप जा सकते हैं, if in case 12 के बाद ये awareness नहीं थी, लेकिन अभी ये realize हो चुका है कि sir, मेरी accountancy थोड़ी अच्छी है और down the line हमें पता है कि हमें कहीं न कहीं accounting और finance related ही field को चूस करना है तो हम CA कर सकते हैं CA के लिए आप perfectly एलिजेबल हैं, provided कि आपके accountancy अगर स्ट्रॉंग है, practical aspect स्ट्रॉंग है तो आज का टाइम में भी बच्चा, CA one of the highest earning profession है इंडिया में, तो आप CA course के लिए जा सकते हैं, BBA के कोई से भी year में हो आपको, तो आप ये course के लिए जा सकते हैं बेसिकली accountancy based career नहीं है finance based career नहीं है तो इसका simple सा ये मतलब भी अगर आपकी accountancy या फिर finance weak है practically आप strong नहीं है उन बच्चों के लिए company secretary profession काफी ज़़ा suit करेगा तो आप CS के लिए भी जा सकते हैं ICSI से आप registration अपनी compete कर सकते हैं इंडियन body है, इंडियन recognition है इनकी CACS अगर आप इंडिया में रहकर high salary jobs को पाना चाहते हैं तो उस regard में काफी अच्छे हमारी professional certification course है मैं prefer करूँगा आप USCMA के लिए जाएं क्योंकि यहाँ पर आपको global recognition मिलती है, CA global level पे नहीं है, CS global level पे नहीं है ACCA हम बात करेंगे यह fourth number के जो course है इसको हम global CA बूलते हैं तो global level के यहाँ पर काफी certification के हम बात कर रहे हैं USCMA, इंडिया CMA भी है लेकिन USCMA की global recognition है तो जिन बच्चों को भी cost management field में कहरे बनाना है और perfectly match करता है यह BBA के profession के साथ तो वो CMA कर सकते हैं यह फिर global CA जिसे मैंने बात करी CA अगर आप certified मतलब chartered account and course जो इंडिया करवाता है ICAI कराता है उसके लिए जाते हैं तो उसकी सिर्फ recognition इंडिया में है लेकिन AWCA की 180 से ज़्यादा countries में इसके recognition होती है तो आप AWCA के लिए सकते हैं अचा एक चीज़ और इफ इन केस आप CFA USCM है ACCA FRM जैसे global level के financial certification के लिए जा रहे हैं या फिर planning कर रहे है तो आप मुझे instagram पे dm करिएगा मैं आपके लिए एक free consultation call arrange करवाँगा जिसके तो आपको सारी guidance मिल जाएगी कि इन ग्लोबल सर्टिफिकेशन को कैसे करना है कहां से करना है किसनी कॉस्ट इंवाल्व होती है वैस इंसिट्ट कौन सा है सारी चीज़े हम आपको प्रोवाइट कराएगे free of cost ठीक है बच्छा चलिए पिर आता है मारा Six Sigma का Green Valley quality control का सर्टिफिकेशन है बहुत कम बच्चे जानते हैं और YouTube पे आपको किसी को ये बात करते वे आपने नहीं सुना होगा लेकिन ये ग्लोबल लेवल का सर्टिफिकेशन है quality control field में ये बहुत ज़्यादा काम आपके आता है Certified Information System Auditor CISA का नाम है ये भी बहुत ही recognized global level का financial certification है financial तो नहीं कहूंगा IT level Information System नाम से बता लग रहा है Information System Auditor ठीक है तो जिन बच्चे को भी IT alignment specifically अपने carrier बनाना है हो सकता है आप BBA IT से कर रहे हो तो आपके लिए preferable carrier रहेगा पिर आता है CFP Certified Financial Planner या Professional आप बन सकते हैं CFP course को करकर CFA FRM आप BBA के बाद कर सकते हैं लेकिन CFP जैसे courses आप graduation के साथ या फिर BBA के साथ कर सकते हैं ठीक है बच्चा तो मेरी डजर में ये थे top professional certification जो आप BBA के साथ कर सकते हैं यहां रखेगा यहां पर पढ़ना पढ़ेगा तो आप ट्राय कर सकते हैं और 10 से 12 घंटे पढ़ने की जरुवत नहीं होती ना IAS वालों को होती है IAS aspirant का भी अगर आप interviews वगरा देखेंगे न तो अगर आप सही समय पहले से start करते हैं preparation तो आप 4 से 5 घंटे भी regular पढ़ते हैं the keyword is regular पढ़ते हैं तो आप easily crack कर पाते हैं किसी भी examination को ठीक है बच्चा चलिए अब आते है most important category जिसके लिए सब बच्चे prefer करते हैं कि सर skill development courses बताइए career advancement courses बताइए जिनको करना easy हो और इनकी duration भी कम हो ठीक है बच्चा तो यहां पर 3 से 12 मंद के मैंने best आपके लिए skill development courses के लिए स्किल आपके सामने है तो देखिए दो category में मैंने divide कर दिया है पहला category है technical courses क्या होता है technical courses जिन बच्चों का भी numbers बहुत अच्छा है practically strong है या फिर computer science में interest है technical मतलब जिन बच्चों का practical numbers वगेरा में analytical थोड़ा mind है वो student और computer science, computer tech से भी जो बच्चे है उनका combination होता है technical field या technical courses इन बच्चे को करने समझ गए ना इनको CS में interest है IT में interest है और computer या mathematics जिनके strongest stats जिनके strong है उनके लिए बने है technical courses ऐसी बात नहीं है कि इसको non-tech वाले नहीं कर सकते लेकिन अगर tech वाले बच्चे ऐसे बच्चे करते हैं जिनके mathematics और computer science अच्छा है तो वो बहुत अच्छा कर पाते हैं इन सब courses Does that make sense? तो impossible जैसी कोई चीज नहीं होती बस आपके strength आपके interest अगर match कर जाती है किसी courses में तो आप बहुत जल्दी उसमें अच्छा करते हैं Does that make sense? Yes or No? चलिए टेक्निकल courses में बच्चा आप business analytics के courses करें इस अपके समना तीन से लेकर बारा मन्त के near about के छोटा करना है certificate कर लो थोड़ा सा लंबा diploma कर लो या फिर आप degree भी कर सकते हैं आगी जाटे ये आज के टाइम में एक certification course बन गया है जिसके बहुत ही जादा demand है job market में भी तो अगर आपको finance field में अपना career बनाना है financial accounting field में अपना career बनाना है financial modeling के courses बहुत ज़ादा important है artificial intelligence और machine learning के courses बीबी के student बिल्कुल कर सकते हैं ये science वालों के लिए नहीं है यहाँ पर fundamentals आपको सिखाये जाते हैं कि आने वाले time में technology क्या से क्या कर सकती है और आप उस technology का कैसे better use कर सकते हैं ठीक है बच्चा stock market trading में जिन बच्चे को interest है वो stock market के courses कर सकते हैं business accounting और taxation BAT bet courses इनको बोला जाता है उनके आप short term courses कर सकते हैं programming languages के आप short term courses करिए web designing में अगर आपको interest है तो web designing, web development है HR human resource के certification होते हैं short term, 3-6 month के वो आप कर सकते हैं app या game development, business law में अगर आपको interest है तो इसके भी professional certification courses होते हैं CRM, customer relationship management के short term courses होते हैं computer hardware या networking में interest है तो इसके short term courses करिए digital marketing है, ethical hacking अगर आप technical बंदे हैं, तो ये दो courses में आपको suggest करूँगा ethical hacking के या फिर cyber security के financial market के courses, stock market में अगर आप query बनाना है न दो बहुत important courses है NISM और NCFM ये एक standard body कराती है इंडिया की दोनों courses जो की 6 month के near about में आप complete कर सकते हैं different modules होते हैं इसमें, आप कोई भी important modules चुनकर उनके examination दे सकते हैं, काफी cost friendly ये courses हैं तो कि आपको financial market की काफी अच्छी knowledge प्रवाइड कराते हैं MS office की skill होना आज की time में बहुत ज़रूरी हो गया किसी भी organization में जाएए, तो आपको word, excel, powerpoint वगएरा की skill समझ में आनी ही चाहिए, ठीक है बच्छा, SAP के courses बहुत ज़रा famous है SAP Pico के courses बहुत ज़रा famous है, SAP हमारा database management software है ठीक है, तो अगर आप किसी भी firm में जाते हैं, body level की firm में जाते हैं तो वहाँ पर जितने भी MIS work होते हैं, data entry work होते हैं SAP software के उपर ही होते हैं, तो इसकी भी certificate courses होते हैं, short term courses होते हैं वो आप कर सकते हैं, computer level की knowledge या computer की knowledge gain करने के लिए O level के courses होते हैं, O level, A level, B level, C level और C level हमारा expertise वाला level होता है, यह Mtech के बराबर होता है यह MCE के बराबर होता है, तो आप इस level तक भी computer related courses कर सकते हैं तो बहुत सारे ऐसे short term courses हैं, जो कि आप कर सकते हैं, make sure करिएगा आप अच्छे institute से करें, mode कैसा भी mode है, online भी available होते हैं, offline भी available हैं तो आप जिस mode में भी comfortable हैं, उस mode को आप choose कर सकते हैं अच्छा, detail जानकारी के लिए न, मैंने एक e-book भी बनाई है इसका, डिसका क्या होता है, जिसका link आपको description मिल जाएगा वहाँ से आप, जितने भी इंडिया के बहतरीन short term courses हैं मैंने सब के सब वहाँ पर discuss कर रखे हैं, 50+, जी हां, 50 से जारा short term courses वहाँ पर discuss कर रखे हैं, 5 categories में मैंने हर courses को divide कर रखे हैं क्या वो categories हैं, मैंने हर एक courses मान के चलिए, पहला course हमारा वहाँ पर digital marketing है तो digital marketing क्या है, उसके क्या फाइदे है, कितनी cost लगती है, क्या jobs अविलेबल है, उन jobs में कितनी salary मिलती है और most importantly, इंडिया के वो concept best institute है, जो कि वो courses को provide कर आते हैं, उन सब की मैंने list आपके लिए provide कर आते हैं तो ऐसे ही, हर courses को मैंने 50 से जादा, to be precise, 55 वहाँ पर मैंने इंडिया के best short term courses को list कर रखा है और इस सारी detail दे रखी है, कि वो क्या courses है, क्या benefits है, क्या salary है, क्या jobs available है, क्या eligibility है, कौन बच्छे कर सकते हैं, कौन नहीं कर सकते हैं, कौन से वो best institute है तो मैंने सब कुछ, क्योंकि बहुत time से मेरे बच्चों के request आ रहे थी, कि sir, ऐसा कुछ e-book लाइए, ऐसी कुछ service लाइए, जिसके तो हमें बदा लग सकते, कौन से अच्छे short term courses है प्लेस कौन से वो अच्छे institute है, जहां से हम पर सकते हैं, तो आपने बहुत time से request कर रहे थी, तो मेरे product ये launch कर दिया है, मैंने पिछले week ही launch कर रहा है, बहुत अच्छा response है, अगर आप भी download कर जाते हैं, description मा आपको link के, लिए बच्चा चलिए, अब बढ़ते हैं, non-technical, non- personal skill जिनकी अच्छी है, वो कमरे में बंद करके IT वाला काम सिर्फ computer में लगे रहना नहीं चाहते हैं, वो कही ना कहीं management का हिस्सा बनना चाहते हैं, वो कही ना कहीं ऐसा कुछ काम करना चाहते हैं, जहां से वो human being को serve कर से, does that make sense, तो यह होते हैं, मेरी नजर में non-technical courses, इनको ह हर एक बच्चा कर सकता है, बढ़ाई में अच्छे हो, तो भी कर सकते हो, नहीं हो, तो भी कर सकते हो, वहीं पर technical के लिए थोड़ा सा analytical, थोड़ा सा पढ़ाई में अच्छा दिमाग ठोना जरूरी है, लेकिन creative या non-technical courses हर एक बच्चा कर सकता है, graphic designing है, VFX और animation है, blogging और content creation है, लाखों कमारे मेरे बच्चे, बहुत सारे मेरे ऐसे बच्चे हैं, जो कि blogging और content creation की basis पर लाखों कमारे है, अगर आप writing में अच्छे है, creative दिमाग है, तो आप इन में भी अपना कहरे बना सकते हैं, digital art और illustration, drawing, art and craft अगर आपकी अच्छी है, digital artist आप बन सकते हैं, e-commerce management के short term courses होते हैं, business communication के होते हैं, business communication बहुत relevant skill level charge, अगर आप management student है, तो आपको इनके courses जरूर करने चाहिए, ठीक है, hotel management में अगर आप interest है, तो अगर आप degree नहीं करना चाहते हैं, तो short term courses भी कर सकते हैं, advertising के, creative advertising के भी short term courses होते हैं, hospitality management के होते हैं, tourism के होते हैं, event management के short term courses होते हैं, ज इनको रेडियो जौकी बनना है, अपना रेडियो एसम पे वर्क करना है, तो आप रेजी भी बन सकते हैं, डिजिटल आर्ट और पेंटिंग की वर्क्शॉप्स होती है, जिसे मैंने आपको बताया, फॉर्ण लेंग्वेज की कोर्से हैं, अंट्रोपिनेशिप एडिपी के प फोटोग्राफी होती है, प्रोडेक्ट फोटोग्राफी होती है, बहुत सारे समय भी लेवल होते हैं, music production के short term courses होते हैं, fitness और nutrition के भी short term courses होते हैं, जोकि non technical category में आते हैं, जोकि एक BBA के बच्चा कर सकते हैं, ठीक है तो देखिए, यह बहाना नहीं चलेगा आज की सर मैं क् short term courses तो करना ही करना पड़ेगा, ठीक है, short duration के होते हैं, cost भी आपकी कम लगती है, कोई भी mode आप चूस कर सकते हैं, online करना है, online करो, offline करना है, offline करो, CV में बहुत अच्छा एक impression create करते हैं, सिर्फ degree के basis पे आज के समय में, अच्छी job मिलना, close to impossible हो गया है, बच्छा, तो कही ना कहीं, आपको अपना add-on करना पड़ेगा, अपने resume में यह सारी चीज़ है, ठीक है, अब internship की बात कर लेते हैं, चलो, jobs तो गेरा की बात कर लेते हैं, देखें, jobs या internship दो तरिके से मिलते हैं, internship क्या होता है, जब हम किसी को temporary basis पर, जिसी किसी भी organization को temporary basis पर join करते हैं, वहाँ पर skill सीखते हैं, और वो skill के basis पर हम real world में जाकर, या किसी और company को जाकर join करते हैं, या फिर बहुत अच्छी वो company है, जहां से आप यह internship कर रहे हैं, तो आपको वो company ही hire कर लेती है, अगर आपने वहाँ पर काम अच्छा है, ठीके बच्चा, तो यहाँ पर आप training वगएरा ले सकते हैं, ट्रेनिंग के लिए या internship के लिए, internship companies ही provide कर लाती है, वो किस basis पर आपको hire करती है, या तो आप BBA वगएरा में बहुत अच्छा आपका record हो, CGP वगएरा आपके numbers वगएरा बहुत अच्छे हो, उस basis पर आप, यह portals हैं, कुछ portals का मैंने नाम लिख रहा है, यह platforms हैं, जिनमें आपको अपना एक profile ब courses कर लिजे, जहां पर आप अपने resume में लिख सकें कि मेरी ये relevant field है, मुझे इस चीज में expertise है, इस चीज में relevant knowledge है, उससे related आपको internship मिलना काफी आसान रहा है, या फिर आप क्या कर सकते हैं, या फिर अपनी education के basis पर, अपनी academics के basis पर भी resume बना सकते हैं, और वहां पर ऐज़ा fres experience होगा, knowledge होगा, और कोई organization आपको क्यों hire करेगी, simple सा, थोड़ा सा दिमास लगाओ ना, जब आपको किसी भी field का knowledge होगी, समझ होगी, या फिर experience होगा, तो आपको जल्दी hire करेगी, कोई भी firm, या आपके job लगने के chances, या internship मिलने के chances काफी बढ़ जाएगा, rather than a fresher who doesn't have any experience, neither he has done any type of courses, ठीक है, तो कही न कहीं, कोई न कोई short term courses करिए, उस short term courses से related ही internship find out करिए, एक बता रहा हूँ आपको, करना क्या है, कोई भी ऐसा short term course करना है, जिस पर आपको interest है, और उससे related ही आपको internship अगेरा search करनी है, उसी job role के आपको internship अगेरा search करनी है, portals मैंने बना दी है, आ आपको थोड़ा सा वहाँ पर search करना है, और अपना resume यहाँ पर build on करना है, ठीक है, अब government jobs की बात आती है, अब यह ignore नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे, back of the mind तो ही न, family का pressure है, back of the mind तो ही, कही ना कहीं सार, एक बार तो हमें government job के ट्राय करना है, ठ school toppers, university toppers, UPSC experience, ठीक है, जो 10-10 साल से 5-5 साल से लगे वें, उनके साथ आपका competition, बहुत ही success के कम chances, राइट strategy ही रहेगी, कि आप अपना एक exam चुनो, आप SSC के लिए तयारी करनी है, बैंक में भी SBI के लिए करनी है, IBPS के लिए करनी है, फिर RBI के लिए करनी है, LIC का examination है, UPS का examination है, तो कही न कहीं, आपको एक field ही choose करनी है, कि आपको किस sector की तयारी करनी है, बैंक की, SSC की, UPSC की, LIC की, RBI की, SBI की, आपको examination select करना है, और सबसे पहले क्या करनी है, coaching joint करनी है, फिर self-study का number आता है, बच्चे just opposite करते हैं, पहले self-study करते हैं, एक से दो साल, जब को ल और 1% जिन बच्चों का selection होता है, वो यही करते हैं, coaching के जरुवत कब नहीं है, तब नहीं है, जब यादो आपके भाई-बैन ने अलरड़ी coaching ले रखिये, material है, समझाने के लिए है, या फिर कोई का आपको guide करने वाला है, उस case में coaching के जरुवत नहीं है, समझ में आप आरी बच्चा, उस case में self-study के basis पर कम से कम 2 साल लगते करो, आपका selection होता है, कम से कम 3 साल लगते हैं, अगर आप 0 level पे हैं, और selection तक, कम से कम, ठीके बच्चा, तो यह 2-3 चीज़ होगा, आपको ध्यान रखना है, एक sector चुनना है, coaching लेनी है, 6-7 मंत लगीने coaching में, उसके बाद जितना भी time बचेगा, एक से डेर साल, उसमें आपको self-study करनी है, और minimum 3 साल लगते हैं, अगर आप 0 level पे हैं, selection तक, ठीके बच्चा, समझ में आप रहा है, तो उमीद कराऊं, जितने भी options हमने discuss कर रहे थे, सबके बारे में आपको clarity मिल गई होगी, इतने कम समय में, इतनी e-book prepare करी है, description में link है, जैसे मैंने बताया आपको, वहाँ से आप उस e-book को buy कर सकते हैं, ठीक है, कोई भी question होता है आपका, आप मुझे Instagram पे DM कर सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के नीचे comment box पे, ठीक है बच्चा, मिलते हैं next वीडियो में, till then take care, goodbye, पढ़ते रहे हैं, मेहन